Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज है 14 नवंबर और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले फटाफट पिछले वीडियो के करंट अफेयर का रिवीजन करिए, उसके बाद आज का करंट अफेयर स्टार्ट करेंगे। और वीडियो के लास्ट में करंट अफेयर से दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में India drivers of change seminar किसके द्वारा आयोजित किया गया? बैंक ऑफ अमेरिका द्वारा। ठीक है, इस सेमिनार का नेतृत्व किए थे केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल। 2019 के लिए आयोजित राष्ट्रीय जल पुरस्कार में किस गांव को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत की श्रेणी में प्रथम स्थान मिला है? चिरबिटिया लुथियागो को। यह उत्तराखंड में एक गांव का नाम है। वहीं सर्वश्रेष्ठ राज्यों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? तो इसमें पहले स्थान पर है तमिलनाडु। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने प्रमुख क्षेत्रों में उत्पादन और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई योजना की मंजूरी दी है? 10 प्रमुख क्षेत्रों में। पीएलआई का यहाँ पे फुल फॉर्म होगा प्रोडक्टिविटी लिंक इंसेंटिव। इसे आप पीएलबी भी बोल सकते हैं, प्रोडक्टिविटी लिंक बोनस। हाल ही में किस देश के क्राउन प्रिंस और प्रथम प्रधानमंत्री खलीफा बिन सलमान अल खलीफा का निधन हो गया? ये बहरीन के प्रथम प्रधानमंत्री थे और पिछले 50 सालों से ये पीएम पद पर थे, 1970 से ही। हाल ही में आसिफ बसरा का तिरपन साल की उम्र में निधन हो गया। वे क्या थे? फिल्म अभिनेता। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को हाल ही में अमेरिका के रक्षा मंत्रालय का नया चीफ ऑफ स्टाफ चुना गया है? इनका नाम है काश पटेल। भारतीय नौसेना की स्कॉर्पियन श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी का क्या नाम है जिसे 11 नवंबर 2020 को मझगांव डॉक पर, जो कि मुंबई में है, लॉन्च किया गया? आईएनएस वागिर इसका नाम है। ध्यान में रखिए, अभी सिर्फ इसे लॉन्च किया गया है, भारतीय नौसेना में कमीशन नहीं किया गया है। जो भी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियां बनाई जा रही हैं भारत में, छः है, प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाया जा रहा है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। 11 नवंबर को किस शहर में दूसरे विश्व स्वास्थ्य एक्सपो 2020 का उद्घाटन किया गया? तो 11 से 14 नवंबर के बीच में इसका आयोजन किया गया चीन के वुहान शहर में। कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस का प्रसार वुहान शहर से ही हुआ था। निम्न में से किसने हाल ही में महिला विश्व कप टेबल टेनिस 2020 का खिताब जीत लिया है? इनका नाम है चेन मेंग। ये चीन की महिला टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं और वर्तमान समय में विश्व की सर्वश्रेष्ठ टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं ये। ठीक है, हाल ही में भगत सिंह कोश्यारी ने माझी भीत नामक पुस्तक का विमोचन किया, इसके लेखक का नाम बताएं। राजेंद्र दर्डा। हाल ही में विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया गया? 12 नवंबर को मनाया गया विश्व निमोनिया दिवस।
12 नवंबर को आसियान भारत शिखर सम्मेलन के किस संस्करण का आयोजन किया गया? सत्रहवें संस्करण का आयोजन किया गया और इसकी सह अध्यक्षता की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वियतनाम के प्रधानमंत्री गुयेन जुआन फुक। भारत के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में। अमेरिका ने हाल ही में किस देश को तेईस दशमलव तीन सात बिलियन डॉलर के उन्नत क्षमताओं वाली रक्षा बिक्री की मंजूरी दी है? संयुक्त अरब अमीरात को। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रही पुस्तक अ प्रॉमिस्ड लैंड के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक हाल ही में काफ़ी चर्चा में रही है, इसका नाम है अ प्रॉमिस्ड लैंड। इसके लेखक हैं अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अमेरिका के इतिहास में ये वहाँ के पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे 2009 से लेकर 17 तक, ठीक है, लगातार दो कार्यकाल तक ये वहाँ के राष्ट्रपति थे। डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। इन्होंने ये पुस्तक लिखी है और इस पुस्तक में इन्होंने राहुल गांधी, सोनिया गांधी और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का भी जिक्र किया है, जिसकी वजह से ये पुस्तक चर्चा में आ गई है। इसी महीने 17 नवंबर को लॉन्च की जाएगी, ठीक है। तो बराक ओबामा के राजनीतिक करियर के ऊपर ये पुस्तक आधारित है। बराक ओबामा इसके पहले भी कुछ मशहूर पुस्तक लिख चुके हैं, जैसे कि dreams from my father, the audacity of hope, change we can believe in. Aung San Suu Kyi किस देश की स्टेट काउंसलर हैं जिनकी party National League for Democracy ने हाल ही में आम चुनाव जीत लिया है? तो म्यांमार की स्टेट काउंसलर हैं आंग सान सू की, इन्हीं की पार्टी है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, इसने आम चुनाव जीत लिया है। ऑप्शन डी सही उत्तर है, यानी आंग सान सू की अपने पद पर बनी रहेंगी। अब यहाँ पे बात चला है म्यांमार का। म्यांमार से रिलेटेड कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन बने हैं हाल ही में, जैसे कि भारत ने अपनी पनडुब्बी I N S Sindhuvir Myanmar को देने की घोषणा की है और इस तरह से भारत पहली बार किसी देश को अपनी पनडुब्बी दे रहा है। बता दें कि कालादान मल्टी मॉडल परियोजना म्यांमार में चलता है, उसके लिए तटीय शिपिंग समझौता किया है भारत ने और इसी समझौता के तहत जो है पनडुब्बी दिया जा रहा है। इसके अलावा म्यांमार में एक बंदरगाह का निर्माण किया जा रहा है, उस बंदरगाह का नाम है सितवे बंदरगाह। तो भारत के सहयोग से ही सितवे बंदरगाह का निर्माण किया जा रहा है म्यांमार में, ठीक है। इसका मैप देखिए, यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि म्यांमार की सीमा भारत के कितने राज्यों से लगती है। तो म्यांमार की सीमा भारत के मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश से लगती है, यानी चार राज्यों से। कैपिटल है नेपिडो, राष्ट्रपति हैं विनमिंट, स्टेट काउंसलर, प्रधानमंत्री के जगह पर वहां पर स्टेट काउंसलर होता है आंग सान सू की। संसद का नाम है पिंडागसू लुटाओ, मुद्रा का नाम है क्यात। फरवरी 2021 में अंतर्राष्ट्रीय बर्ड फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो फरवरी में अंतर्राष्ट्रीय बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। गोरखपुर में ही है रामगढ़ ताल झील, तो वहां पर पक्षियों को देखने के लिए इंटरनेशनल टूरिज्म को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इस फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा। इससे क्या होगा, इको टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने 2020 में 25 करोड़ पौधे लगाए हैं पूरे राज्य भर में, और इस तरह से ये देश का पहला राज्य बन गया है जिसने एक साल में 25 करोड़ पौधारोपण किया है। और अगले साल का भी लक्ष्य निर्धारित किया है सरकार ने, उत्तर प्रदेश की सरकार ने, कि 2021 में 30 करोड़ पौधे लगाए जाएंगे पूरे राज्य भर में। ठीक है, 2020 में 25 करोड़ पौधे लगाए गए हैं, इससे वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के वन क्षेत्र जो था 6% था, वो बढ़कर अब 9% हो गया है। गोरखपुर में ही विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। गूगल तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए की लागत से किस भारतीय कंपनी में सात दशमलव सात तीन प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदेगा? तो गूगल जो है लगभग तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए में जियो में, जियो प्लेटफॉर्म में सात दशमलव सात तीन प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीद रहा है। वैसे ये समझौता जुलाई 2020 में ही हो गया था, लेकिन हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने इस डील की मंजूरी दे दी है। ठीक है, साढ़े चार बिलियन डॉलर है और ये अमाउंट लगभग हुआ तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपया। गूगल की बात करें तो गूगल की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। संस्थापक हैं लैरी पेज तथा सर्गे ब्रिन। सीईओ हैं भारतीय मूल के हैं सुंदर पिचाई। जियो की बात करें तो जियो फोर जी लाया था 2016 में, लेकिन इसकी स्थापना कर दी गई थी 2007 में ही। हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरमैन है मुकेश अंबानी और प्रबंध निदेशक है संदीप दास। जापान के नए क्राउन प्रिंस कौन बने हैं? तो जापान के नए क्राउन प्रिंस बने हैं, इनका नाम है अकीशिनो। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अकीशिनो इनका एक प्रचलित नाम है फूमी हितो, तो इसे भी ध्यान में रखिए, अकीशिनो या फिर फूमी हितो, ये जापान के नए क्राउन प्रिंस बने हैं। इनके पिता थे अकीहितो, पिछले वर्ष उनका निधन हो गया था, वो जापान के सम्राट थे अकीहितो, उनका निधन हो गया। तो अकीशिनो के बड़े भाई नारुहितो, तो उनकी जगह पे वो सम्राट बने और नारुहितो के छोटे भाई हैं अकीशिनो, इन्हें हाल ही में वहाँ का क्राउन प्रिंस बनाया गया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी।
जापान में ही अगले साल टोक्यो ओलंपिक खेल का आयोजन किया जाएगा। इसकी कैपिटल है टोक्यो। प्राइम मिनिस्टर हैं योशिहिदे सुगा, जो कि हाल ही में पीएम बने हैं वहाँ के। वहाँ की संसद का नाम है डाइट और मुद्रा का नाम है येन। दोस्तों मुझे हो गया है खांसी और कुछ आवाज़ में प्रॉब्लम आ सकता है, तो आप लोग मैनेज कर लेना। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री संचामन लिम्बो का तिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया? संचामन लिम्बो ये सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री थे। ऑप्शन डी सही उत्तर है। ये मात्र एक सौ उन्यासी दिन यानी लगभग छः माह के लिए वहां के सीएम बने थे। तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। 17 जून उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 12 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे तक ये वहां के सीएम रहे थे, चौथे सीएम रहे थे संचामन लिम्बो। ठीक है, किस पार्टी से थे? सिक्किम संग्राम परिषद। सिक्किम की बात करें तो इसकी सीमा भारत के सिर्फ एक राज्य से लगती है, पश्चिम बंगाल से, और तीन कंट्री से इसकी सीमा लगती है, चीन, नेपाल और भूटान। इसका गठन हुआ था 16 मई 1975 को। जिलों की संख्या चार है। राजधानी गैंगटक। मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद, मुख्य न्यायाधीश हैं अरूप कुमार गोस्वामी। ये हाई कोर्ट कहाँ पर है? सिक्किम का गैंगटक में है। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट बत्तीस। प्रमुख दर्रे हैं नथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा। यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं तमांग सेलो, सिंघी चाम मास्क डांस तथा सुब्बा डांस। खांग चेंड जोंगा या फिर इसे ही कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है, जो कि सिक्किम में है। शिंगबा अभयारण्य, क्योंग नोसला वन्यजीव अभयारण्य। प्रमुख जनजातियां हैं लेप्चा। आधिकारिक भाषा अंग्रेजी, नेपाली, सिक्किमीज तथा लेप्चा है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से स्टेट जीके का एक महा PDF तैयार किया गया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप चेक कर सकते हैं। संपूर्ण राज्य, भारत के पूरे 28 राज्य और कुछ केंद्र शासित प्रदेश, साथ साथ में पूरा केंद्रीय केंद्रीय मंत्रिमंडल का जीके कवर किया गया है। मात्र पंद्रह रुपये राशि आपको पेड करनी है और इस महा PDF का आप डाउनलोड कर सकते हैं। किस मंत्रालय ने हाल ही में national database of unorganised workers नामक प्रवासी श्रमिकों के लिए देश का पहला राष्ट्रीय डेटाबेस के निर्माण की मंजूरी दे दी है? तो प्रवासी श्रमिकों के लिए देश का पहला राष्ट्रीय डेटाबेस तैयार किया जा रहा है और इसका नाम दिया गया है एन डी यू डब्ल्यू। इसका फुल फॉर्म ध्यान में रखिए, national database of unorganised workers. ठीक है, तो हाल ही में इस डेटाबेस को तैयार करने की मंजूरी दे दी है केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इस डेटाबेस को श्रमिकों के आधार कार्ड से जोड़ा जाएगा ताकि सरकार ऐसे मजदूरों के लिए समय-समय पर विशिष्ट कार्यक्रम में योजना लागू कर सके, जिससे कि प्रवासी श्रमिकों को, मजदूरों को फायदा मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है केंद्रीय वित्त मंत्रालय, ऑप्शन ए। केंद्रीय वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन। केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री कौन है? संतोष के गंगवार। केंद्रीय गृह मंत्री हैं अमित शाह। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? पीयूष गोयल।
भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो भारत का यह पहला चंदन संग्रहालय जिसे स्थापित किया गया है मैसूर में, कर्नाटक के मैसूर में, और मैसूर के अशोकपुरम में अरण्य भवन में इस संग्रहालय को स्थापित किया गया है। किसानों को चंदन के महत्व के बारे में बताने और उन्हें शिक्षित करने के उद्देश्य से इस संग्रहालय को स्थापित किया गया है। तो चंदन की लकड़ी जो है काफ़ी कीमती होती है। भारत में बहुत बड़े स्तर पर इसका स्मगलिंग भी होता है। आपको बता दें कि हाल ही में ऑपरेशन थंडर के तहत सीमा शुल्क विभाग ने 18 टन लाल चंदन लकड़ी को पकड़ा है, जो कि यूनाइटेड अरब अमीरात में जा रहा था। अच्छा, बात चला है चंदन का, तो ये बताइए भारत में सबसे अधिक चंदन का उत्पादन किस राज्य में होता है? कर्नाटक में होता है। 500 से 625 मिलीमीटर तक वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है इसकी खेती करने के लिए, ठीक है। और 600 से 900 मीटर की ऊंचाई वाले स्थानों पर इसकी खेती की जाती है। I am no मसीहा किस अभिनेता की आत्मकथा है? सोनू सूद की आत्मकथा है I am no मसीहा, ठीक है। ये पुस्तक अगले माह लॉन्च की जाएगी और सोनू सूद ने इस पुस्तक को मीना अय्यर के साथ मिलकर लिखा है। आप सभी को पता होगा कोविड नाइन्टीन के दौर में सोनू सूद जो है बहुत सारे प्रवासी श्रमिकों की हेल्प किए थे और बस इन्होंने चलवाया था ताकि प्रवासी श्रमिक जो हैं अपने घर पर सही सलामत पहुंच जाए। जिस दौर में बहुत सारे मजदूर पैदल चलकर अपने घर जा रहे थे, उस दौरान इन्होंने सड़क पे उतरकर प्रवासी श्रमिकों की हेल्प की थी। बहुत सारे लोग, लोगों ने इनके काम की सराहना की थी, लेकिन बहुत सारे लोग कुछ ऐसे हैं जो इन्हें ट्रोल भी किए थे। तो इस पुस्तक में इन्होंने अपने पूरे एक्सपीरियंस को साझा किया है। I am no मसीहा इनकी आत्मकथा है। नेक्स्ट, हाल ही में विश्व दयालुता दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में वर्ल्ड काइंडनेस डे मनाया गया 13 नवंबर को। ऑप्शन सी सही उत्तर है। विश्व दयालुता दिवस 2020 का विषय है the world we make inspire kindness, इस वर्ष का ये विषय है। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है, ठीक है। ये दिन सकारात्मक ऊर्जा और दयालुता के साथ अच्छे कामों को उजागर करने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष 13 नवंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड काइंडनेस मूवमेंट ने पहली बार इस दिवस को मनाया था उन्नीस सौ अंठानवे में। 13 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है भारत में, राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो इस बार राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस का पांचवां संस्करण मनाया जा रहा है। 2016 में राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस की स्थापना की गई थी, इसे भी ध्यान में रखिए। इसी दिवस के अवसर पर पीएम मोदी ने भारत में दो आयुर्वेद संस्थानों का उद्घाटन भी किया है। एक गुजरात के जामनगर में आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान और एक राजस्थान के जयपुर में राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान का पीएम मोदी ने उद्घाटन किया है।
मशहूर भारतीय कवि और गीतकार गुलजार के जीवन पर लिखी गई पुस्तक बोस्कियाना के रचयिता कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं यशवंत व्यास। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ये पुस्तक गुलजार के जीवन पर लिखी गई है। ठीक है, आपको बता दें गुलजार का मुंबई में जो घर है उसका नाम है बोस्कियाना। ठीक है, तो उनके घर के नाम पर ही इस पुस्तक का नाम रखा गया है। आपको बता दें कि गुलजार ने बहुत सारे फिल्मों में काम किया है, कविता लिखे हैं और बहुत सारे गाने लिखे हैं, तो उन्हीं के जीवन पर आधारित ये पुस्तक है। और इनके 30 वर्षों के इंटरव्यू और वार्तालापों को भी इस पुस्तक में ऐड किया गया है। और यशवंत व्यास बोलते हैं कि पिछले छः साल से इस पुस्तक को वो लिख रहे हैं, यानी छः साल लग गया है इनको ये पुस्तक लिखने में, बोस्कियाना। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने प्रोजेक्ट एयर केयर की शुरुआत की है? तो हाल ही में हरियाणा की सरकार ने प्रोजेक्ट एयर केयर की शुरुआत की है। राज्य में खास करके गुड़गांव में बढ़ते वायु प्रदूषण पर लगाम लगाने के उद्देश्य से इसकी शुरुआत की गई है। प्रोजेक्ट एयर केयर इसका नाम दिया गया है। ठीक है, इस प्रोजेक्ट के तहत पूरे गुड़गांव में यानी गुरुग्राम में पैंसठ wing augmentation air purifying units लगाए जाएंगे। आपको बता दें कि wing augmentation air purifying units का विकास किया है सी एस I R और आई I T Bombay ने। सी एस I R का फुल फॉर्म होता है council of scientific industrial research. ठीक है, हरियाणा की बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बने हैं, जैसे कि हरियाणा की सरकार ने हाल ही में ग्राम पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए 50% सीट आरक्षण की व्यवस्था की है महिलाओं के लिए। ठीक है, वहीं एनीमिया मुक्त भारत में पूरे 28 राज्यों की सूची में हरियाणा पहले स्थान पर है। वहीं जुलाई महीने में केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने 20,000 करोड़ रुपए की लागत से हरियाणा में ही 11 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया था। ठीक है, हरियाणा की बात करें तो इसका गठन हुआ था 1 नवंबर 1966 को। राजधानी चंडीगढ़, मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य, मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा, हाई कोर्ट है चंडीगढ़ में जो कि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट है, पंजाब का भी हाई कोर्ट यही है। जिलों की संख्या 22, लोकसभा सीट 10, राज्यसभा सीट 5, विधानसभा सीट 90। लोर, धमाल, फाग, सांग, छठी, डफ तथा घोड़ा घोड़ी यहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। राजकीय पशु काला हिरन, राजकीय पक्षी काला तितर, राजकीय वृक्ष पीपल, राजकीय फूल कमल। Sultanpur national park, Kalesar national park, Abubshahar वन्यजीव अभयारण्य, बीर शिखरगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, मोरनी अभयारण्य, नाहर वन, वन्यजीव अभयारण्य सभी हरियाणा में है। आधिकारिक भाषा हिंदी है। एक परियोजना है सरहिंद नहर परियोजना जो कि सतलुज नदी पर है। Next, Cholamandalam investment and finance company limited के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
तो इस कंपनी के नए अध्यक्ष बने हैं वेल्लयन सुब्बैया। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इन्हें एम एम मुरुगप्पन की जगह नियुक्त किया गया है। एम एम मुरुगप्पन हाल ही में रिटायर हो गए हैं। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। वेलयन सुब्बैया जो हैं इस कंपनी के ऑलरेडी अतिरिक्त निदेशक पद पर भी हैं। ठीक है, इसके अलावा ये एक और कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, tube investment of India limited. ठीक है, ये जो कंपनी है Cholamandalam investment and finance company limited, ये मुरुगप्पा समूह की कंपनी है। इसकी स्थापना की गई थी 1978 में। हेडक्वार्टर चेन्नई में है। मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अरुण अलगप्पम। नेक्स्ट, वित्त मंत्रालय ने देश में वैक्सीन अनुसंधान के लिए कितने करोड़ रुपए की घोषणा की है? तो हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने देश में वैक्सीन अनुसंधान के लिए 900 करोड़ रुपए आवंटित किया है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ठीक है, इसके अलावा बहुत सारे क्षेत्रों में आवंटित किए गए हैं, सबके बारे में बता रहा हूं, आप ध्यान से नोट करिए। National investment and infrastructure fund के लिए 6000 करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। वहीं किसानों के लिए उर्वरक सब्सिडी के लिए पैंसठ हजार करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। किस लिए? उर्वरक सब्सिडी के लिए। वहीं चालू वित्त वर्ष में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना के लिए दस हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि आवंटित की गई है। इसके अलावा शहर आवास योजना के लिए भी अट्ठारह हजार करोड़ रुपए अतिरिक्त राशि आवंटित की गई है। वहीं आइडियाज योजना है एग्जिम बैंक का, export import bank of India जो है उसका एक योजना है जिसका नाम है आइडियाज। उस योजना के लिए तीन हजार करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। इसी के साथ साथ एमएसएमई क्षेत्र के लिए आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना को 31 मार्च 2021 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। तो ध्यान में रखिए, एमएसएमई क्षेत्र के लिए आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना को 31 मार्च 2021 तक के लिए बढ़ा दिया है केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने। ठीक है, केंद्रीय वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन। हाल ही में त्रिलोक्य दत्ता का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे क्या थे? त्रिलोक्य दत्ता ये भारत के बहुत ही प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे। तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये कहाँ के थे? असम के थे। ठीक है, इनकी पहली कार्टून थी उसका नाम था कहूदी। इन्हें असम की सरकार ने विष्णु राभा पुरस्कार, अमूल्य काकती पुरस्कार, सोनित कुंवर गजेन बरुआ पुरस्कार से भी सम्मानित किया था। त्रिलोक्य दत्ता ये कार्टूनिस्ट थे। ठीक है, तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। पिछले 11 माह का करंट अफेयर अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप चेक कर सकते हैं। टोटल 1200 एमसीक्यूज है, बहुत ही बेस्ट PDF है आने वाले किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। चलिए लास्ट क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, हाल ही में युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया गया? इसका सही उत्तर था ऑप्शन ए 6 नवंबर। दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में एच जी सोमशेखर राव का 86 साल की उम्र में निधन हो गया। वे किस क्षेत्रीय सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता थे? तो इसका सही उत्तर था ऑप्शन ए कन्नड़ सिनेमा के अभिनेता थे एच जी सोमशेखर राव। कुछ लोगों ने बहुत ही अच्छे से डिटेल से आंसर को लिखा था, आप सभी लोग भी डिटेल से लिखिए, क्योंकि जो चीज़ आप लिखते हैं वो चीज़ आपके दिमाग में सेट कर जाता है। जितना भी आपको पता हो आंसर के बारे में आप ज़रूर लिखा करिए। अब चलिए आज का पहला क्विज है, हाल ही में ओपेक भारत संवाद की चौथी उच्च स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस कंपनी ने कैंसर सेंड्स नो नोटिफिकेशंस नामक जागरूकता अभियान की शुरुआत की है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।